चतिसगर न्यूज अपडेट में स्वागत है दोस्तों तो इस समय की बड़ी खबर सामने आई है इंस्टाग्राम है करके इंजीनियर बना ब्लेक मिलर लड़की से बोला प्राइवेट तस्वीरे कर दूंगा वाइरल महादेव एप से खेलता था सट्टा दिल्ली से गिरफतार राइपूर की पुलिस ने एक बीटेक इंजीनियर को पकड़ा है ये सोशल मीडिया के जरिये लोगों के अकाउंट से छेड़ चार कर प्राइवेट तस्वीरों को न्यूड फोटो बनाकर ब्लेक मिल किया करता था इसे दिल्ली से गिरफतार किया गया है युवक का नाम सीताराम कपरदार है इसने रायपूर के गंज इलाके के एक कपल को बलेक मेल किया था जानकारी के मुताबिक एक युवक और उसकी गल्फ्रेंट को आरोपी ने तस्वीरे वाइरल करने की धम की दी थी शिकायत करता के मुताबिक आरोपी ने इनकी इंस्टाग्रॉप की आईडी हैक कर ली थी अकाउंट हैक कर उसी अकाउंट से प्राइवेट फोटो से छेड़चाड कर उन्हें न्यूड पिक्चर्स बना कर वाइरल करने की बात पर पैसे मांगने लगा सीताराम से फोन पर भी धंकिया देकर रुपे मांगे थे पुलिस की टीम में नंबर्स के जरीय उसे ट्रेस किया पता चला कि सीताराम जhelकंड कर रहने वाला है और इस वक्त दिल्ली में छिपा है चार पुलिस कर्मियों की टीम को दिल्ली रवाना किया गया आरोपी के इस्तेमाल किये मोबाइल नंबर, इंस्टाग्राम आईडी के नाम, पते सब फरजी थे। डिजिटली टीम उसे ट्रेस करती रही आखिरकार वो पकड़ा गया। आरोपी सीताराम ने बताया कि साल 2018 में सिंद्री जारखंट से बीट एक मेकेनिकल इंजिनियरिंग की पढ़ाई के बाद उसने बोकारो स्टील प्लांट में प्रशिक्षन लिया। इस दोरान आरोपी ने ICICI बैंक में रिकवरी एजेंट का काम किया। बीते चार महीनों से महादेव एप से क्रिकेट सट्टा खेल रहा था। इसी दोरान यूट्यूब से इंस्टाग्राम ID हैक करना सीखा कर लोगों के इस्टाग्राम को हैकर ब्लेक मिल कर QR कोड भेज कर पैसे की मान करने लगा। कई लोगों ने इसे रुपे दे भी दिये। इन रुपेयों को सीता राम सट्टे में लगाता था। पुलिस इसके शिकार लोगों से भी संपर्क कर दूसरे मामलों का भी पता लगा रही है।